नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा का सबसे बेहतरीन न्यूज चैनल, जहां मिलती हैं आपको सिर्फ काम की खबरें। मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल नोटिफिकेशन के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए बढ़ते हैं आज की पहली खबर की तरफ। हरियाणा में जल्द होगी 1250 डॉक्टरों की भर्ती, गृह मंत्री अनिल विज ने दी जानकारी। हरियाणा के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज गुरुवार शाम को बिना किसी पूर्व सूचना के जींद में भाजपा विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्डा के आवास पर पहुंच गए। इस दौरान विज ने कहा कि प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को दुरुस्त किया जा रहा है, जल्द ही 1250 चिकित्सकों की भर्ती की जाएगी। उनके पहुंचने की सूचना से प्रशासन में भी हड़कंप रहा। पत्रकारों से बातचीत के दौरान स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा कि प्रदेश में चिकित्सकों की कमी को सरकार शीघ्र ही पूरा करने जा रही है। विभाग द्वारा लगभग बारह चिकित्सकों की भर्ती की जाएगी। इनमें स्पेशलिस्ट चिकित्सकों की भर्ती भी शामिल है। हरियाणा में सभी पुलिस अधीक्षकों को देना होगा लंबित केसों का ब्यौरा। गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा है कि पुलिस विभाग में पहले के मुकाबले बहुत ज्यादा सुधार हुआ है। एक पोर्टल बनवाया गया है जिसमें प्रत्येक जिले के पुलिस अधीक्षक को लंबित केसों के स्टेटस का ब्यौरा रिपोर्ट करना पड़ेगा और वे स्वयं लंबित केसों की निगरानी रखेंगे। उन्होंने पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों को निर्देश दे रखे हैं कि हर जिले में पब्लिक कमेटियों का गठन किया जाए और ये कमेटियां थाना स्तर पर, जिला स्तर पर भी बनाई जाएं और इन कमेटियों की नियमित तौर पर बैठकें आयोजित होनी चाहिए। सरकार ने किसानों के खाते में डाला खरीफ फसल का मुआवजा। पिछले साल खरीफ सीजन में भारी बारिश, जलभराव और कीट हमलों से नष्ट हुई फसलों के नुकसान का मुआवजे को लेकर किसान लंबे समय से इंतजार में थे। जानकारी के अनुसार सरकार की ओर से किसानों के खातों में मुआवजा राशि डालने का काम शुरू हो चुका है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने वीरवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिला उपायुक्तों के साथ बैठक की, जिसमें डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और कृषि मंत्री जेपी दलाल मौजूद रहे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने वीरवार को आठ सौ छियासठ गाँव के आठ लाख पिचानवे हजार सात सौ बारह किसानों को पाँच सौ इकसठ करोड़ रुपए मुआवजा राशि किसानों के खाते में हस्तांतरित करने की शुरुआत की। सीएम ने कहा कि 11 दिनों के भीतर यानी 28 फरवरी तक मुआवजा वितरण की प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही रबी फसलों को हुए नुकसान के आकलन के लिए चल रही गिरदावरी को भी जल्द पूरा करने के निर्देश जारी किए हैं ताकि किसानों को मुआवजा राशि समय पर मिल सके। पटवारियों ने कहा, रजिस्ट्रियों में नहीं होता पटवारियों का कार्य तो उन्हें सरकार नोटिस क्यों थमा रही है। लॉकडाउन के दौरान हुई सेवन ए क्षेत्र में रजिस्ट्रियों में पटवारियों को भेजे जा रहे नोटिसों के विरोध में गुरुवार को प्रदेश के पटवारी दो दिन की हड़ताल पर चले गए। पटवारियों की हड़ताल पर जाने से लोगों के दिनचर्या में पटवारियों से पड़ने वाले कार्य प्रभावित हो रहे हैं, जिससे स्थानीय लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पटवारियों ने सरकार की ओर से की जा रही इस कार्रवाई पर रोक लगाने की मांग की है। दरअसल लॉकडाउन के दौरान प्रदेश में सेवन ए क्षेत्र में रजिस्ट्रियां हुई थी। इस बारे में सरकार ने पटवारियों को चार्जशीट के नोटिस भेजे हैं, जबकि रजिस्ट्रियों से पटवारियों का कोई लेन देन नहीं है। पटवारी तो सिर्फ कागज निकाल कर देता है, रजिस्ट्री करने का काम तो तहसील कार्यालय का होता है। उनकी मांग है कि जो पटवारियों को इस मामले में घसीटा जा रहा है वह गलत है और सरकार पटवारियों पर इस कार्रवाई को करना बंद करे। पटवारियों ने गुरुवार और शुक्रवार दो दिन की हड़ताल कर रखी है।
रामपाल को पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट से राहत नहीं, सुनवाई तीन मार्च तक स्थगित। स्वयंभू संत रामपाल को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट से राहत नहीं मिल पाई है। कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई तीन मार्च तक स्थगित कर दी है। कोर्ट के आदेश पर जेल प्रशासन ने कोर्ट में रामपाल का कस्टडी प्रमाण पत्र पेश किया, जिसके तहत उसकी कस्टडी की वास्तविक अवधि छह साल चार महीने और चौदह दिन बताई गई थी। रामपाल ने याचिका दायर कर हिसार ट्रायल कोर्ट द्वारा ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को सुनाई गई सजा को निलंबित करने की मांग की है। याचिका में कहा गया है कि सजा के खिलाफ उसकी अपील हाईकोर्ट में विचाराधीन है। जब तक हाईकोर्ट अपील पर फैसला नहीं लेता तब तक उसकी सजा को निलंबित किया जाए। कोर्ट को बताया गया है कि वह पाँच साल आठ महीने से सलाखों के पीछे है। हरियाणा के बरवाला के सतलोक आश्रम प्रकरण में हिसार कोर्ट ने ग्यारह अक्टूबर 2018 को हत्या के एक मामले में दोषी रामपाल को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। रामपाल को एफआईआर नंबर 430 के तहत यह सजा दी गई है। हरियाणा में बदलेगा मौसम का मिजाज, 24 घंटे में फिर बरसेंगे बादल। हरियाणा में लगातार काफी दिनों से मौसम स्थिर और शुष्क बना हुआ है, परंतु अगले 24 घंटे में शुक्रवार दोपहर बाद वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के आंशिक प्रभाव से सीमित स्थानों पर एक बार फिर से मौसम बदलने और करवट लेने वाला है, क्योंकि गुरुवार रात्रि तक एक हल्का वेस्टर्न डिस्टर्बेंस उत्तरी पर्वतीय क्षेत्रों में प्रवेश कर गया है, जिसकी वजह से हरियाणा एनसीआर दिल्ली पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के आंशिक प्रभाव से सीमित स्थानों पर तेज गति की हवाओं के साथ साथ हल्की फुल्की बूंदाबांदी और बादलवाई होने की संभावनाएं बन रही हैं। पिचहत्तर प्रतिशत रोजगार कानून पर सुप्रीम फैसले का स्वागत, हरियाणवी युवाओं की हुई जीत, डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला का बड़ा बयान। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट द्वारा पिचहत्तर प्रतिशत लोकल रोजगार कानून पर लगाए स्टे को सुप्रीम कोर्ट द्वारा हटाने के फैसले का स्वागत करते हुए खुशी जाहिर की है और इसे हरियाणवी युवाओं के अधिकारों की लड़ाई में जीत बताया है। डिप्टी सीएम ने ट्वीट करते हुए कहा कि हम मंजिल नहीं चुनते, रास्ते आसान देखकर, हम छोड़ते नहीं हैं कश्तियां तूफान देखकर। उन्होंने कहा कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला देते हुए कानून पर लगे स्टे को हटा दिया है। वे सभी को विश्वास दिलाते हैं कि एक कानून सभी के हित में है और इस पर राजनीतिक मंशा से अड़ंगा नहीं लगाना चाहिए। हरियाणा में आशा वर्कर्स का मानदेय बढ़ाने की सिफारिश। हरियाणा सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत लगी आशा वर्कर्स के मानदेय में बढ़ोतरी का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा है। यदि अलग अलग गतिविधियों के लिए मानदेय बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी मिली तो आशा वर्कर्स को हर महीने करीब एक हजार रुपए का लाभ होगा। इसके अलावा जल्द ही आशा वर्कर्स को प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत पाँच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा भी दी जाएगी। हरियाणा के विधायक कुलदीप बिश्नोई से फिरौती मांगने वाला आरोपी गिरफ्तार। एसटीएफ हिसार की टीम ने पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय भजनलाल के पुत्र विधायक आदमपुर कुलदीप बिश्नोई को दो करोड़ की फिरौती मांगने वाले आरोपी अशोक पुत्र जगदीश बासी बीकानेर राजस्थान को टेक्निकल एनालिसिस के आधार पर बीकानेर राजस्थान मात्र 48 घंटों के अंदर अंदर काबू करने में सफलता हासिल की है। हिसार की टीम ने आरोपी अशोक पुत्र जगदीश वासी मोडामत थाना भज्जू जिला बीकानेर राजस्थान को मात्र अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर काबू किया, जो आरोपी ने पूछताछ पर अपना आरोप कबूला है। आरोपी से अभी पूछताछ जारी है।
हरियाणा में बारहवीं पास महिला व पुरुष के लिए फायरमैन के दो हज़ार दो सौ अड़सठ पदों पर भर्ती का शॉर्ट नोटिस हुआ जारी। हरियाणा सरकार पूरी तरह से स्थायी आधार पर फायरमैन के बाईस सौ अड़सठ पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित करने जा रही है। इच्छुक महिला व पुरुष उम्मीदवार से अनुरोध है कि सरकारी रोजगार में आवेदन करने से पहले सारी जानकारियां ले लें व उसके बाद आवेदन करें। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो हैवी ड्राइविंग लाइसेंस के साथ बारहवीं पास होना इसके लिए जरूरी है। रिक्त पदों की संख्या दो हजार दो सौ अड़सठ रिक्त पद नियुक्त किए गए हैं। आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि की बात करें तो वह जल्द जारी की जाएगी। उम्मीदवार की आयु 18 साल से लेकर 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। लिखित परीक्षा और शारीरिक माप और दक्षता परीक्षा में परफॉर्मेंस के अनुसार इस रोजगार में प्रत्याशी का चयन किया जाएगा। राजस्थान में फिर हो सकता है बिजली संकट, पाँच दिन का ही कोयला स्टॉक बचा। राजस्थान में एक बार फिर बिजली संकट के हालात बन रहे हैं। प्रदेश के डेढ़ करोड़ बिजली कंज्यूमर्स पर अफसरों की लापरवाही भारी पड़ सकती है। प्रदेश के थर्मल पावर प्लांट में दो से पाँच दिन का ही कोयला शेष बचा है। गाइडलाइन में तय है कि छब्बीस दिन का स्टॉक होना चाहिए। ऐसे में कोयला किल्लत बड़ा रूप ले सकती है। कोयला संकट के बीच सोलह फरवरी को बिजली की अधिकतम डिमांड पंद्रह हजार सात सौ चौरासी मेगावाट तक पहुंच गई, जबकि बिजली की औसत उपलब्धता की बात करें तो बारह हजार चार सौ अठासी मेगावाट ही थी। प्रदेश में सोलर से दो सौ उनतालीस दशमलव एक छह लाख यूनिट और विंड पावर प्लांट से उनचास दशमलव सात एक लाख यूनिट बिजली काम में ली गई है। हालात यही रहे तो गांव, कस्बों और शहरों में पावर कट का सामना करना पड़ सकता है। बप्पी दा पंचतत्व में विलीन, बेटे ने बप्पी लहरी को दी मुखाग्नि। शक्ति कपूर, विद्या बालन, मीका सिंह समेत कई सेलेब्स रहे मौजूद। दिग्गज सिंगर बप्पी लहरी हमारे बीच नहीं रहे हैं। गुरुवार को विले पार्ले के पवन हंस शमशान घाट में उनका अंतिम संस्कार किया गया। उनके बेटे बप्पा लहरी ने उन्हें मुखाग्नि दी। मंगलवार यानी पंद्रह फरवरी को रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर उनहत्तर साल की उम्र में बप्पी दा का निधन हो गया था। निधन के बाद बप्पी लहरी का पार्थिव शरीर अस्पताल से घर लाया गया था। काजोल और उनकी मां तनुजा, अलका याग्निक, राकेश रोशन, शान, चंकी पांडे, अभिजीत भट्टाचार्य, मौसमी चटर्जी, नितिन मुकेश, पद्मिनी कोल्हापुरे, इला अरुण, नीतू चंद्रा, शिवांगी कपूर, राज मुखर्जी, विश्वजीत चटर्जी, तलत अजीत, सोफी चौधरी, ललित पंडित, साधना सरगम, सुनील पाल, विजेता पंडित, पूनम ढिल्लो, के के गोस्वामी, सरबनी मुखर्जी, साक्षी तंवर और सलमा आगा समेत कई सेलेब्स अंतिम दर्शन के लिए उनके घर पहुंचे थे। इस दौरान उनके घर के बाहर फैंस की भीड़ लगी रही। बप्पी का जन्म सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ बावन को कोलकाता में हुआ था। उन्होंने अपने अलग अलग अंदाज की वजह से फिल्म इंडस्ट्री में अलग पहचान बनाई थी। बप्पी दा का इंडस्ट्री में अड़तालीस साल का कैरियर था। उन्होंने अपने कैरियर में करीब पाँच हजार गाने कंपोज किए। इसमें उन्होंने हिंदी, बंगाली, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, गुजराती, मराठी, पंजाबी, उड़िया, भोजपुरी, आसमी भाषाओं के साथ साथ बांग्लादेश की फिल्मों और अंग्रेजी गानों को भी कंपोज किया था। बाइडेन पुतिन में सीधा टकराव, यूक्रेन मुद्दे पर रूस ने अमेरिकी डिप्लोमेट को देश से निकाला। यूएस प्रेसिडेंट बोले, कुछ दिनों में हो सकता है हमला। यूक्रेन के मुद्दे पर अब अमेरिका और रूस बिल्कुल आमने सामने नजर आ रहे हैं। रूस ने अमेरिका के नंबर दो डिप्लोमेट बार्ट गोरमन को मॉस्को एम्बेसी से निकाल दिया है। उन्हें देश छोड़ने को कहा गया है। अमेरिकी विदेश विभाग ने भी गुरुवार को रूस के इस फैसले की पुष्टि कर दी है। इधर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने गुरुवार को कहा कि इस बात के कई संकेत हैं कि रूस अगले कुछ दिनों में यूक्रेन पर हमला कर सकता है। रूस और अमेरिका के बीच बढ़े तनाव के बीच बाइडेन की यह टिप्पणी आई है। बाइडेन ने व्हाइट हाउस में कहा है कि हमारे पास ऐसे कई संकेत हैं जिससे रूस यूक्रेन में घुसने व यूक्रेन पर हमला करने के लिए तैयार है। दरअसल रूस की सह पर बेलारूस के राष्ट्रपति लुकाशेंको ने एक बेहद भड़काऊ बयान दिया है। उन्होंने एटमी हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दे डाली है। उधर अमेरिका के बाद ब्रिटेन ने भी साफ कर दिया है कि रूस के सैनिक यूक्रेन बॉर्डर से हटने के बजाय बढ़ाए जा रहे हैं। लॉन्चिंग से पहले बलेनो की डिटेल लीक, अपनी सेगमेंट में 360 डिग्री कैमरा वाली पहली हैचबैक होगी। सेफ्टी के लिए छह एयरबैग्स मिलेंगे। मारुति बलेनो के नए मॉडल के फोटो और फीचर्स लॉन्चिंग से पहले लीक हो गए हैं। अपडेटेड फीचर्स के साथ बलेनो अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा फीचर्स वाली कार होगी। कार के एक्सटीरियर और इंटीरियर में काफी बदलाव किए गए हैं। इसे तेईस फरवरी को लॉन्च किया जाएगा। कंपनी इसकी बुकिंग पहले से ही शुरू कर चुकी है। लीक फोटो से यह बात साफ हो रही है कि बलेनो दो हज़ार बाईस को नए सिरे से डिजाइन किया गया है। इसमें एक नया फ्रंट फेस होगा, जिसमें चौड़ी ग्रिल और तीन एलिमेंट डीआरएल के साथ हेडलाइट्स का एक नया सेट होगा। पिछले मॉडल की तुलना में फॉग लैंप्स केसिंग भी साइज में बड़ा होगा। इस प्रीमियम हैचबैक में 360 डिग्री कैमरा मिलेगा। इस फीचर वाली ये अपने सेगमेंट में पहली कार हो जाएगी। नई बलेनो में कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी के साथ ही wireless phone charging, Alexa voice command, head up display, नई flat bottom steering wheel, cruise control समेत कई और भी सेगमेंट फेस्ट खूबियां देखने को मिलेंगी। इसमें छह एयरबैग्स के साथ इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। कार में एक दशमलव दो लीटर पेट्रोल इंजन मिलेगा जो तिरासी बीएचपी का पावर जनरेट करेगा। बलेनो की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत सात लाख रुपए के करीब हो सकती है। आरएएस मेन एग्जाम 2021 के एडमिट कार्ड अपलोड, एक घंटे पहले सेंटर पर पहुंचना होगा। 25 व 26 फरवरी को 110 सेंटर पर होंगे एग्जाम। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा गुरुवार को राजस्थान राज्य एवं अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगी मुख्य परीक्षा 2021 के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। परीक्षा 25 व 26 फरवरी 2022 को प्रदेश के सभी संभाग मुख्यालय पर होगी। परीक्षा निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार सुबह नौ से बारह बजे एवं दोपहर दो से शाम पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। इसके लिए आयोग द्वारा अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा एवं उदयपुर में कुल 110 परीक्षा केंद्र निर्धारित किए गए हैं। कैंडिडेट एडमिट कार्ड आयोग की वेबसाइट rpsc.rajasthan.gov.in पर उपलब्ध एडमिट कार्ड लिंक पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर एक पासपोर्ट साइज फोटो एवं मूल फोटो युक्त पहचान पत्र ले जाना जरूरी होगा। एग्जाम से एक घंटा पहले सेंटर पर पहुंचना होगा। बिना फोटो आईडी के एंट्री नहीं मिलेगी। सभी अभ्यर्थी प्रवेश पत्र के साथ जारी निर्देश अवश्य देख लें।